लेकिन अभी फाइनली ये आदिल मुझे छोड़के जा चुके हैं उस लड़की के पास और मैं ये देखना चाहती हूँ कि तनू बीवी का जो नहीं हुआ तेरा भी नहीं होगा चैलेंज चैलेंज तनू चैलेंज एक साल से वो मेरे साथ है आज मेरे सीने में दर्द है मेरा ह अजबेन चला गया तुने मुझे मेरे पास सारी और यो वीडियोज है जो तुमने मुझे गालियां दिये तनू कि तुम को आदिल का सपोर्ट था ओके अभी ये दिखना है अब को मैं मिडिया के सामने जंता के सामने खुलके आ चुकी हुआ हुए ठीक है आदिल बस इना इससे ज़ादा तुम मुझे टॉचर नहीं कर सकते अभी मैं क्या क्या करूंगी सारी मुडिया को और देश के जनता को सब पता चलेगा देश के जनता को ये बताना चाहते हैं मैं मेडिया में आपके पास इसलिए आई हूँ ताकि अब आदिल दूसरी औरतों के साथ ऐसा खि कि अब फटरी में जाऊंगी उस में बताऊंगी कितने पैसे लिए सब कुछ आप लोगों को और मेरा इस्तमाल किया मेरा स्त्माल किया कैसे किया सब को मैं बताऊ तो किस लिए देश के जनता हसना हसوا मुझे ने मुझे बार हसो लेकिन आज मैं वो सारी औरतों के हिम्मत बन के आई हूँ हिम्मत करके आई हूँ कि मेरे पती में मेरे साथ दोका किया जब मैं रियालिटी शो में गई काम करने मेरे पीछे मेरी मा का ख्याल नहीं रखा मेरी मा को देखने नहीं गया जो मैं थोड़े बहुत पैसे देखी थी वो भी मर मरा के उसने दिये मेरी भावी को जिस टाम पे मेरी मा का सही इलाज हो जाता तो शायद मेरी मा का आज मेरी मा का देहांत नहीं होता लेकिन इसको यहां से पुलिस उठा के थे लेके गई थी एक तारीक को महिसुर पुलिस यहां से उठा कर लेकर गई था मैसुर्पुलिस ने आज मम्मी बच जाती, दिल में छोट लगी है, अदिल, दिल में छोट लगी है, आपने मेरी भाबी को बड़ा फोन मत करो, मैं बिजी ही, आप उस लड़की के साथ 30 फस मना रहे थे, मेरी माँ हॉस्पिटल में आखरी सांसे ले रही थे, उस लड़की के साथ क्लब में डांस कर रहे थे वीडियोज है उस लड़की के साथ कलब में डांस कर रहे थे मेरी मां आखरे सांसे ले रही थी उस लड़की के साथ अपना बिस्तर गरम कर रहे थे मेरी मां कैंसर से मर रही थी शेम ओन यू आदल शेम ओन यू तनू मेरे पती को एक शादी शिदा इनसान को हाला क आदिल ने तुमको बताया कि मैं शादी शेदा हूँ, मेरे खिलाब गलत-गलत कंप्लेंड किया, फिर भी तुम उसकी जिंदगी में रही हूँ, शेम आदिल शेम आदिल शेम आदिल अपतानो, अब मैं नहीं डरूंगी, जितना केस हो सकता है सारे केस करूंगी, मुझे मेरा हाक वापस चाहिए, जितना हो सकता है, वो शेम आदिल शेम में कल रात को भी गई थी, लेकिन कुछ हुआ है, मैंने उनको रात भर का चांस दिया था, कि मैं नहीं कुछ केस करना चाहती, अगर आप इमानदरी से आजाओ, बट उन्होंने मुझे मैसेज किया, कि get out, जा केस कर, मेरे पास इतने पैसे हैं, मैं सब को खरीद लूगा, मेरे पास इतने, कल तक बोल रहा था, मेरे पास रेंट क्या घर खरीदने के पैसे नहीं है, मुंबई के घर-घर में कहना चाहती हूँ, आदिल खान दुरानी को घर देना मत, क्यों, क्रिमिनल रिकॉर्ड है, मैसू अब भी सब पता चला है, सारे criminal records मेरे पास आये हैं, सारे, उनके cases के, तो मैं मंबई के लोगों को चौकन ना करना चाहती हूँ, अगर आप लोग मेरा message मंबई के लोगों को पहुचा दो, मंबई के ब्रोकरों को, पहुचा दो, कि आदिल घंदुरानी को वो घर ना दे, क्यो आदिल के लाइट से, तनू मुबारक हो, आपको आदिल घंदुरानी, अब अपनी बरबादी, तनू अपनी बरबादी का अंतिजार करो, आदिल मुझे बरबाद किया है, अब तुमें कैसे करता है, वो दिख पर, मुझे इसलाम कभूल कराया है, अब तुम भी रेडी हो जाओ करानी के लिए हैं क्यूं जाओ कि अधिल के बौड़ी पे पुरे लवबाइट्स और मैं रोरी उसके पैर पकड़ के मेरा इशाब हो गया है अधिल मुझे सल्लाच से मारा जिखाती हूँ लवबाइट्स मेरे इंस्टा पे जरूर डालूंगी में लवबाइट्स जरूर डालूंगी में में वह लवबाइट्स क्या था क्या बंद बंद बंद